नमस्कार, मैं सुशील महापात्रा। पहले कई बार मैं आप सबको डिजिटल फ्रॉड के बारे में बता चुका हूँ, कई बार बताया हूँ कि किस तरह से डिजिटल फ्रॉड सब होते हैं और इसके द्वारा लाखों की संख्या में लोगों को जो है वो चुना लगाया जाता है। आज हम बात करेंगे कि कैसे फर्जी कस्टमर केयर नंबर जो है वो सोशल मीडिया में और गूगल में जो है वो मिल जा रहे हैं और लोग उसी फर्जी कस्टमर केयर नंबर का शिकार होते हैं। उन्हें लगता है कि जो नंबर दिया गया है या उनके पास जो नंबर पहुंच रहा है वो नंबर सही नंबर है और जब भी वो डिजिटल फ्रॉड का शिकार होते हैं उस नंबर पर कॉल करते हैं और फिर, फिर यही होता है कि जब वो कॉल करते हैं और वो फ्रॉड का नंबर होता है, फर्जी कस्टमर केयर नंबर होता है और फ्रॉड लोगों को गाइड करता है और फ्रॉड लोगों को गाइड करता है और इसके बाद आपकी जो कॉन्फिडेंशियल डिटेल होता है उसे ले जाता है और यही कोशिश करता है कि आपके अकाउंट से पैसा निकाल लिया जाए। कई बार फ्रॉड जो है पैसा निकालने में सक्सेस होता है और कई बार जो है वो सफल भी नहीं हो पाते हैं। और आपको बता दें कि भारत में इकतीस हजार से भी ज़्यादा फर्जी कस्टमर केयर नंबर है। जो फर्जी कस्टमर केयर नंबर है इकतीस हज़ार की जो एग्जैक्टली बात की जा रही है, उसमें आपको बता दें कि करीब साठ प्रतिशत यानी अट्ठारह हज़ार के करीब जो नंबर है वो भारतीय नंबर है। मतलब आप भारतीय जो टेलीकम्युनिकेशन है उनके नंबर है, उन कंपनी के नंबर है और इसके बाद जो चालीस प्रतिशत है वो बाहर के नंबर है। तो ये जो भारत की जो साठ प्रतिशत नंबर है यानी जो अठारह हज़ार के करीब नंबर है, उनमें से सत्तर से अस्सी प्रतिशत जो नंबर है वो एक्टिव है। तो ये एक बड़ी बात है। कई लोगों को लगता होगा कि जो नंबर है, जो फर्जी कस्टमर केयर नंबर है, शायद वो काम नहीं करता होगा, लोग फ़ोन करेंगे तो हो सकता है कि वो काम ना करे। लेकिन जैसे मैंने आपको आंकड़े दे रहा हूं उनमें से अस्सी प्रतिशत यानी भारत, जो भारतीय नंबर है, भारत में जितने कोड के जो नंबर है, मतलब अठारह हज़ार की जो नंबर मैं कह रहा हूं, उनमें से अस्सी प्रतिशत जो नंबर है वो काम कर रहे हैं। तो आपके मन में ये सवाल आता होगा कि लोग फ्रॉड कस्टमर केयर नंबर की शिकार कैसे होते हैं। आपको मैं समझाता हूं। समझ लीजिए कि आप कहीं पर किसी डिजिटल फ्रॉड का शिकार हो गए, आप कहीं सामान मंगवाए हैं, आपके पास गलत सामान पहुंच गया, या फिर कहीं आप फाइनेंशियल फ्रॉड का शिकार हो गए, आ, ये कोई कोशिश कर रहा है कि आपके बैंक अकाउंट से आ, पैसा आ, लेने के लिए, क्योंकि कई बार आपने देखा होगा आजकल जो है मिस कॉल भी आते हैं व्हाट्सअप नंबर पर, और कई बार यही कोशिश किया जाता है कि आपकी जो कॉन्फिडेंशियल डिटेल है वो लिया जाए और उसके बाद आपकी अकाउंट से पैसा लिया जाए। जब भी आप डिजिटल फ्रॉड के शिकार होते हैं तब आप क्या करते हैं, आप यही कोशिश करते हैं कि कंप्लेन किया जाए। तो कंप्लेन के लिए क्या होता है कि आप नंबर ढूंढते हैं, सबके पास नंबर नहीं होता है, जो कंप्लेन नंबर है उसे आप ढूंढते हैं। कई बार ये जो कंप्लेन नंबर है वो आपको सोशल मीडिया में मिल जाता है, फेसबुक में मिल जाता है, गूगल में सर्च करने से मिल जाता है। और आपके आंकड़े दे दूं कि जितने नंबर एक्टिव है और जो भी फर्जी नंबर है, मैंने आपको बताया फ्रॉड कस्टमर केयर नंबर है, उनमें से ज़्यादा से ज़्यादा जो नंबर है वो फेसबुक पे मिल जाते हैं। फेसबुक में ज़्यादा से ज़्यादा लोग जुड़े हुए हैं, तो ये जो फ्रॉड हैं वो वही कोशिश करते हैं कि जो फर्जी कस्टमर केयर नंबर है वो फेसबुक के ज़रिए लोगों के पास पहुंचा जाए। तो जब आपके पास कोई ऐसा नंबर पहुंचता है और आप फ्रॉड का शिकार हो गए या डिजिटल फ्रॉड का आप शिकार हुए हैं, तो आप यही कोशिश करते हैं कि आपको कंप्लेन करना है। तो आपके पास नंबर नहीं होता है, आपको नंबर फेसबुक से मिलता है या फिर जो है गूगल सर्च करने से मिलता है, आप फिर उस नंबर पर कॉल करते हैं। आपको लगता होगा कि ये सही नंबर है, आपको इस पर फ़ोन करके कंप्लेन करना चाहिए, लेकिन वो नंबर जो है वो सही नंबर नहीं होता है। जैसे मैंने बताया कि ये फर्जी नम, कस्टमर केयर नंबर होता है। जैसे बत्तीस हज़ार के करीब फ़र्ज़ी कस्टमर केयर नंबर भारत में चल रही है, उनमें से हो सकता है कि आप जिससे कल आप जिस नंबर पर कॉल कर रहे हैं वो एक फ़र्ज़ी कस्टमर केयर नंबर हो। और जैसे आपने फ़र्ज़ी कस्टमर केयर नंबर पर फ़ोन करते हैं तो उस तरफ से ये फ्रॉड जो है कॉल को पिक करता है। आपको लगता है कि आप जो है सही आदमी से बात कर रहे हैं, बैंक वाला की बात अगर आप करना चाहते हैं, आपको लगता होगा कि आप बैंक के जो असली कस्टमर केयर नंबर है या बैंक की जो मैनेजर है वो आप उससे बात कर रहे हैं, लेकिन ये जो नंबर आप बात करते होते हैं जो फर्जी कस्टमर केयर है वो फ्रॉड उठाता है, फिर इसके बाद फ्रॉड आपको गाइड करता है, आपको वो बताता है कि आपको क्या-क्या करना है। इसके साथ-साथ आप उसे विश्वास कर लेते हैं, आपको लगता है कि आप सही जो है कस्टमर केयर नंबर पर बात कर रहे हैं, सही जो है मैनेजर से आप बात कर रहे हैं, लेकिन एक्चुअली आप फ्रॉड से बात कर, कर रहे होते हैं और आप उनको डिटेल देते रहते हैं। और वो आपका डिटेल लेने के बाद पूरी कॉन्फिडेंशियल जो पूरी कॉन्फिडेंशियल डिटेल जो आप जब वो ले लेते हैं, फिर वो क्या करते हैं ना, आपके अकाउंट से पैसा निकालने की कोशिश करते हैं और कई बार वो सक्सेस हो जाते हैं। तो देखिए आप किस तरह फ्रॉड का शिकार हो रहे हैं। पहले तो आपने फ्रॉड का शिकार हुए, क्या डिजिटल फ्रॉड का शिकार हुए, इसके बाद आपको लगा कि आप अगर डिजिटल फ्रॉड का शिकार हो गए हैं तो आपको कस्टमर केयर पर फ़ोन करके आपको वहाँ कंप्लेन दर्ज करना चाहिए। और जब आप कस्टमर केयर नंबर पर फ़ोन करने के लिए जाते हैं तो आपके पास फर्जी कस्टमर केयर नंबर मिल जाते हैं या फिर फर्जी कस्टमर केयर नंबर पर आप फ़ोन करते हैं और वहाँ पर भी फ्रॉड आपको जो है आ, आ, आपको चुना लगाता है, आपकी कॉन्फिडेंशियल डिटेल जो है वो ले लेता है, इसके बाद आपके अकाउंट से पैसा निकालने की कोशिश करता है। तो ये आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है क्योंकि हर तरफ जो है फ्रॉड हो रहा है। तो जब भी आप ये आपके साथ डिजिटल फ्रॉड होता है तो आप ये कोशिश कीजिए कि आप सही नंबर पर कंप्लेन करें। अगर आपसे कहीं गलती हो गई, अगर आप फर्जी कस्टमर केयर नंबर पर जो है फ़ोन करके अपना डिटेल दे दिए, इसके बाद आप भी दोबारा फिर फ्रॉड का शिकार होंगे, दोबारा फिर आप डिजिटल फ्रॉड का शिकार होंगे, दोबारा आपकी बैंक से हो सकता है पैसा कोई निकाल दे, फ्रॉड निकाल के अपने अकाउंट में ट्रांसफ़र कर ले। तो इसीलिए हमेशा ये कोशिश कीजिए कि आप सही नंबर पर फ़ोन करें। अगर आप सही नंबर पर फ़ोन करेंगे तो वो आपको मदद मिलेगी। अगर आप गलत नंबर पर फ़ोन करेंगे, फर्जी कस्टमर केयर नंबर पर फ़ोन करेंगे, तो फिर आपका दोबारा नुकसान होगा। आज के लिए इतना ही। नमस्कार।